9 अक्टूबर और 10 अक्टूबर का दिन कुंभ राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Amrita Astro में। और आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूं इन दो दिनों के कुंभ राशिफल के बारे में। इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या रहेगी, कौन सा ग्रह राशि बदलेगा, क्या नक्षत्र रहेंगे, क्योंकि जो डेली का राशिफल है वो नक्षत्रों के ऊपर सबसे ज्यादा डिपेंड करता है। तो इसी के आधार पर हम इन दो दिनों के बारे में विस्तार से आपको बताएंगे। तो वीडियो के लिए बस एक छोटा सा निवेदन है कि चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके जाएं। तो सबसे पहले इन दो दिनों के तिथि नक्षत्र के बारे में ही हम बात कर लेते हैं। 9 अक्टूबर बुधवार का दिन है, नवरात्र चल रहे हैं, शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि रहेगी और मूल नक्षत्र रहेगा। देखिए, मूल नक्षत्र जो होता है ना, आप सभी ने सुना होगा, मूल नक्षत्र को अच्छा नक्षत्र नहीं माना जाता क्योंकि ये बहुत अधिक तीक्ष्ण और क्रोधी स्वभाव का नक्षत्र होता है। आज सौभाग्य नाम का योग और शोभन नाम का योग बनेगा। दोनों ही योग अच्छे हैं। चंद्रमा धनु राशि में रहेंगे, सूर्य कन्या राशि हस्त नक्षत्र में है। और राहु काल का समय भी जान लेते हैं। ये वो समय होता है जब आपको किसी नए कार्य की शुरुआत नहीं करनी होती, कोई शुभ कार्य नहीं करना होता। ये समय दोपहर बारह बजकर आठ मिनट से एक बजकर पैंतीस मिनट तक रहेगा। अब 10 अक्टूबर का दिन तो गुरुवार का दिन है और शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि यानी कि दुर्गा सप्तमी का दिन इस दिन रहेगा। पूर्व साढ़ा नक्षत्र, अब ये जो पूर्व साढ़ा नक्षत्र होता है ये भी उग्र स्वभाव का ही नक्षत्र माना जाता है, यानी क्रूर होता है, उग्र स्वभाव होता है इस नक्षत्र का। जब इस नक्षत्र में कोई भी ग्रह प्रवेश करता है तो उसका स्वभाव ऐसा हो जाता है। अतिगण नाम का योग बना हुआ है। चंद्रमा धनु राशि में, सूर्य कन्या राशि हस्त नक्षत्र में है, लेकिन आज चंद्रमा के सूर्य के नक्षत्र का परिवर्तन है। सूर्य हस्त नक्षत्र से चित्रा नक्षत्र में प्रवेश भी करने वाले हैं। राहु काल का समय नोट करें। इस समय अवधि में आपको किसी नए कार्य की शुरुआत नहीं करनी है। जो पहले से चल रहे हैं वो अच्छे हैं। दोपहर में एक बजकर पैंतीस मिनट से तीन बजकर दो मिनट तक ये राहु काल का समय रहेगा। अब दो ग्रहों का परिवर्तन भी है। जैसा कि मैं पहले से बता रही हूं कि 9 अक्टूबर के दिन गुरु बृहस्पति जो कि वृषभ राशि में है वो वक्री हो जाएंगे और 10 अक्टूबर के दिन बुध का राशि परिवर्तन हो जाएगा जो कि तुला राशि में होगा। कन्या राशि से बुधादित्य योग खत्म हो जाएगा और ये कन्या राशि से निकलकर तुला राशि में प्रवेश कर जाएंगे। अभी शुक्र भी वहीं विराजमान है। तो यहाँ जो 9 अक्टूबर का दिन रहेगा वो कुंभ राशि के जातकों के लिए हेल्थ की अगर मैं बात करूं तो बहुत अच्छा रहने वाला है।
हेल्थ आपकी अच्छी रहेगी। अगर आपको थकान महसूस हो रही थी कुछ दिनों से, काफी ज्यादा आपको तनाव महसूस हो रहा था, तो उसमें आपको राहत मिलने वाली है। और इन सभी परेशानियों से जब आपको निजात मिलेगी तो जीवन शैली अच्छी हो जाएगी, आपके जो कार्य है वो अच्छे हो जाएंगे, एनर्जी आपके अंदर आ जाएगी। और आप इस चीज पर विचार करेंगे, लोगों के बारे में आप ये विचार करेंगे कि कौन व्यक्ति आपसे क्या चाहता है। साथ में खर्चा भी बढ़ने वाला है, थोड़ा खर्चों को कंट्रोल करके चलें, क्योंकि कुछ ना कुछ ऐसी खरीदारी जरूर हो सकती है जो आपकी जेब पर भारी पड़ जाए। और ये चीजें घर के ऊपर भी हो सकती है, यानी घर के बदलाव के ऊपर हो सकता है। घर में छोटे मोटे बदलाव करना चाह रहे हों, घर में कोई रेनोवेशन का, कोई सजावट के काम, सजावट की चीजें लेकर आना चाह रहे हों, तो इस तरह की चीजों पर आपका पैसा खर्च होता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन कामकाज के सिलसिले में दिन जो है काफी अच्छा है। तरक्की का योग है, समृद्धि का योग है, नई योजनाओं पर अमल करने का योग है। दिन अच्छा है और दूसरों के साथ भी अपने लिए आप वक्त निकाल पाएंगे कि अच्छा अपना वक्त आप बिता पाएं। मन में कई बार होता है चंचल मन होता है, जब मन चंचल हो तो उसको अपनी मनोस्थिति पर छोड़ दें। देखिए, चंद्रमा धनु राशि में है, बेहतर होगा परिवार के साथ अच्छी बॉन्डिंग बनाकर चलें, किसी भी प्रकार के झगड़े से दूर रहें, शांत रह कर काम करें। बुद्धिमान तरीके से आपको काम करने की आवश्यकता होगी, जो आप करेंगे भी, और सकारात्मक परिणाम उससे आपको जरूर मिलने वाले हैं। व्यापारियों के लिए आज का दिन काफी ज्यादा उपयुक्त रहने वाला है, यानी व्यापारी हैं जो इस राशि के, उनके लिए ज्यादा मैं कहूंगी दिन जो है उपयुक्त रहेगा, क्योंकि आपका जो भी जिस भी तरह का आप व्यापार करते हो, कामकाज आपका चल रहा है, वो आपका ठीक रहेगा, मन भी आपका काम में लगेगा, कोई प्रेरणा देने वाला भी होगा। और नौकरी पेशा लोगों के लिए भी दिन अच्छा है। आज आपका मन भी थोड़ा अध्यात्म में लगा रह सकता है। आप इस दिन विवाहित लोगों के लिए देखा जाए तो किसी समारोह वगैरह में आप जा सकते हैं, आ, कुछ ऐसे लोगों से मिल सकते हैं जिनसे मिलकर आपका मन प्रसन्न हो जाएगा। आपके व्यापार में आपके माता पिता की राय बड़ी कारगर साबित होगी। अगर वो आपको किसी तरह की राय दे रहे हैं ना, तो उनकी बातों को ध्यान से सुने, क्योंकि उनकी बातें आपके बड़े काम आने वाली हैं। तो थोड़ा सा ध्यान रखेंगे तो अच्छा रहेगा। बाकी स्टूडेंट्स की अगर मैं बात करूं तो स्टूडेंट्स का मन आज पढ़ाई में लगने वाला है और जो अपने घर से दूर रहकर बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं, आज उनके लिए काफी ज्यादा अच्छा दिन रहने वाला है। वो किसी भी मीन्स में हो सकता है आपको टीचर्स का सहयोग मिले, आपका प्रोजेक्ट बहुत अच्छा हो जाए, आपको यानी आपका जो आज का दिन होगा ना वो आपके लिए यादगार बन सकता है। काफी ज्यादा उपयुक्त आज का दिन आपके लिए कहा जा सकता है। वैसे भी नवरात्रि चल रहे हैं तो नवरात्रि का दिन आपके लिए काफी उपयुक्त, माँ दुर्गा की कृपा से अच्छा रहेगा। समझदारी काम आएगी, रचनात्मकता बढ़ेगी, क्रियात्मकता का परिचय आप दे पाएंगे। जबकि आप ऐसा भी करेंगे कि आपको वो कार्य भी करना पड़ सकता है जिसे आप करना नहीं चाह रहे हो, लेकिन फिर भी आपको करना पड़ेगा। तो दिन जो है कई तरह के छोटे छोटे चेंजेस लेकर आया, कई तरह के छोटे छोटे बदलाव लेकर आया, लेकिन फिर भी मैं कहूंगी मन पर थोड़ा सा कंट्रोल करते हुए चलें, क्योंकि कहीं ना कहीं मूल नक्षत्र थोड़ा गुस्सा दिला देता है, आपके स्वभाव को उग्र कर देता है। तो अपने स्वभाव पर कंट्रोल करें, धैर्य का परिचय दें, धैर्य का परिचय देंगे तो चीजें अच्छी रहेंगी। अब 10 अक्टूबर की बात कर लेते हैं, जो कि दुर्गा सप्तश-, सप्तमी का दिन है। सप्तमी का दिन काफी विशेष होता है उपाय करने के लिए भी, माँ दुर्गा की आराधना करने के लिए भी। नक्षत्र की बात करूं तो पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र है, जो कि एक उग्र और क्रूर स्वभाव का ही नक्षत्र होता है, यानी चंद्रमा इसमें है। चंद्रमा होंगे तो मन में उस तरह के भाव भी आपके लिए प्रकट होंगे, लेकिन ऐसा नहीं कि इसका स्वभाव ऐसा है तो ये सारी चीजें वैसे ही आपको देने वाले हैं। ये जो 10 अक्टूबर का दिन रहेगा ये गुरुवार का दिन है और कुंभ राशि के जातकों के लिए फिलहाल वर्तमान में आप जिन चीजों की तरफ अग्रसर हैं, जिन चीजों की तरफ आप काम कर रहे हैं, जिनसे आप जुड़े हुए हैं, उनसे जुड़े रहें, उनमें किसी तरह का बदलाव करने की कोशिश ना करें। आज आप अपने हर एक उत्तरदायित्व की पूर्ति करते हुए नजर आएंगे, आप अपने हर एक काम को बखूबी करते नजर आएंगे। कुछ महत्वपूर्ण निर्णय भी लेंगे जिसमें आपके परिवार वालों की राय भी शामिल होगी, परिवार वाले भी आपकी बातों को महत्व देंगे। व्यापारिक क्षेत्र में लाभ होगा, जरूरत का सामान आप खरीदते हुए नजर आएंगे, यानी खरीदारी करने का आज भी आपके लिए योग बना हुआ है कि किसी न किसी तरह की आज आप खरीदारी करने वाले हैं। आपके लिए दिन जैसे कि अच्छा है चीजों के लिए, लेकिन जो मन में भाव रहेंगे ना उन पर कंट्रोल करना होगा। छोटी छोटी बातों पर गुस्सा आ जाना, उस पर कंट्रोल करना है। थोड़ी बातों पर भड़क जाना, किसी के साथ बातचीत करते समय संयम से पेश आना, थोड़ा सा अपने स्वभाव पर आज कंट्रोल करके चलेंगे, मन पर कंट्रोल करके चलेंगे तो दिन बहुत अच्छा हो जाएगा आपके लिए। बाकी वित्तीय स्थिति के देखें तो कुछ नए मौके भी मिल सकते हैं। अपनी योग्यता को कभी भी कम ना आंकें, क्योंकि आप उतने ही योग्य हैं जितने बाकी सब हैं, बस थोड़ा मेहनत करने की जरूरत हो सकती है। तो इसलिए अपनी योग्यता को कम नहीं आंकना है, इसका फायदा आपको देखने को मिलेगा। अपनी क्षमता दिखाने को तैयार रहना है और उसको दिखाने के लिए मौके मिले तो उस मौके का फायदा भी आपको उठाना होगा। हेल्थ की अगर मैं बात करूं तो ठीक ठाक रहने वाला है। बाहर के खाने को अवॉइड करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। रिश्तों की बात की जाए तो रिश्ते बड़े अच्छे रहेंगे आज। आज किसी व्यक्ति से मिल सक, मिल सकते हैं जिसे मिलकर आपको दिल का कनेक्शन महसूस हो, ऐसी भी रह सकती है। तो काफ़ी अच्छा दिन है, अच्छे से इन दिनों को एंजॉय करें, माँ दुर्गा की आराधना करें, दुर्गा चालीसा का पाठ करें, ये दिन काफ़ी बेहतरीन रहेंगे। और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब।